महाराष्ट्र स्थित तीर्थंकर लेणी में इन दिनों मुनि श्री दुर्लभ सागर जी महाराज और मुनि श्री संधान सागर जी महाराज का प्रवास चल रहा है। मुनिद्वय प्रतिदिन भक्तों को शीतकालीन वाचना दे रहे हैं। 14 दिसंबर को भी यह क्रम जारी रहा।
संत शिरोमणि आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज के परम प्रभावक शिष्य मुनि श्री दुर्लभ सागर जी महाराज और मुनि श्री संधान सागर जी महाराज इन दिनों तीर्थंकर लेणी में विराजमान हैं।
500 एकड़ जमीन है रायपुर,
शीतकालीन वाचना के दौरान मुनि श्री दुर्लभ सागर जी महाराज ने मंगल प्रवचन के माध्यम से संबंधों को मधुर बनाने के तरीके बताए।
केयर ऑफ द रिलेशन पर पहले थोड़ा सा रिले उसको रिवाइज कर ले। पांच बातें जो प्रमुख थी कि हमारे संबंधों में मधुरता हम कैसे रखें, तो पांच प्रमुख बातें मैंने आपके बीच में रखी थी। सबसे पहली बात, अगर हमें अपने संबंधों को मधुर रखना है, अच्छा रखना है, मीठा बनाना है, तो पहली बात थी कि हम कमजोरियों की डिस्कस नहीं करना है। हमें किसी की भी कमजोरियों को डिस्कस नहीं करना है। घर में हम इस वायरस को आने ही नहीं देंगे। अगर इस वायरस को आने देंगे तो क्या होगा, घर की भी नकारात्मकता आती जाएगी और हमारे अंदर भी नकारात्मकता आती है। पहली चीज़। दूसरी चीज़ थी, जब भी बात हो जाए तो उसे निकालना है और तुरंत बात करना है। बात बंद नहीं होना चाहिए। झगड़ा जितना चाहे उतना हो जाए, लेकिन बात कभी बंद मत करना। तीसरी बात थी, कुछ हो जाए तो क्या कम से कम एक जना स्थिर रहना है, और आप मानना आपको ही स्थिर रहना, चाहे गलती आपकी हो फिर भी आपको स्थिर रहना है। और चौथी बात बोली थी, कुछ हो जाए तो उसे समाप्त करने के लिए सोचना है कि समाप्त कैसे करना है, उस विषय को लेकर नहीं सोचना बल्कि समाप्त करने के लिए सोचना है। और पांचवी और महत्वपूर्ण और अहम बात है कि, कि कुछ हो जाए तो किसी को बताना नहीं।
मुनि श्री संधान सागर जी महाराज ने भी दूध की शुद्धता के बारे में बताया।
जिस दूध के द्वारा केवल ज्ञान की प्राप्ति हमारे 24 में से 23 तीर्थंकरों ने की, वो दूध कभी मांसाहार नहीं हो सकता है। ये तुम्हारी बुद्धि है। केवल मात्र एक आदिनाथ भगवान जो है उन्होंने इक्षुरस से पारणा की, बाकी 23 भगवान का आहार क्षीरान्न लिखा हुआ है। पढ़ लो उत्तर पुराण आप लोग, उत्तर पुराण में स्पष्ट है क्षीरान्न के द्वारा पारणा कराई। क्षीरान्न अन्न और यानी चावल, ये गेहूं भी विदेशी है। आपको ये और बता दूं, गेहूं की जो रोटी खाते हैं ये विदेशी बीज है, ये बाद में आया भारत में। भारत में पहले चावल था, ज्वार था, बाजरा था, मकई थी, ये भारतीय उपज थी। गेहूं भारतीय उपज नहीं है। ये अंग्रेज लोग आए, उनको काली काली रोटी लगती थी, सफेद सफेद गोरी गोरी चाय दे गोरे आदमी ने, तो बस वो इस चक्कर में वहां से आ गया। और अब तो और ज्यादा, तो ये दूध निकालने का तरीका भी है ना दूध का। और एक और कि दूध जो है पूरे का पूरा यदि बछड़े को पिला ले, पिला देंगे तो बछड़ा बीमार पड़ जाएगा। आप पढ़ो आदि पुराण में किस प्रकार से गोपालक का कर्तव्य दिया गया है कि निर्दयी होकर एक किसान बछड़े का जैसे पालन करता है।
जैन फोकस के लिए तीर्थंकर लेणी महाराष्ट्र से ब्यूरो रिपोर्ट।